हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। Welcome to my channel Chatori Rajani. बेटे की स्कूल की छुट्टी है क्योंकि एग्ज़ाम चल रहे हैं, तो एक दिन स्कूल एक दिन छुट्टी ऐसा ही चल रहा है। सो आज मैं तसल्ली से उठी, नहाई, थोड़ा बहुत डस्टिंग करी और मैंने कहा फिर मैं लंच बनाने किचन में जाऊंगी। कई बार सवाल आते हैं आप कितने बजे काम पे लगते हो किचन में लंच बॉक्स बनाने में। वैसे मैं फाइव थर्टी से सिक्स ओ क्लॉक के बीच में किचन में घुस जाती हूँ, दोनों के लंच और सब तैयारी करती हूँ क्योंकि शूट करते तो थोड़ा टाइम हाथ में एक्स्ट्रा चाहिए होता है। आज मैं सात बजे घुसी हूँ, ये मैं फ्रिज से पुदीना लेके आ गई हूँ। मैंने सोचा आज मैं अपने हस्बैंड के लिए पुदीना पनीर की सब्ज़ी बनाऊँ। सो यूजुअली जब मैं पुदीना पनीर बनाती हूँ तो मैं पुदीना खूब सारा जो है बारीक बारीक चॉप करके यूज़ करती हूँ, पर आज मैंने सोचा मैं उसी पुदीने को मिक्सी में पीस के एक पेस्ट बना के यूज़ करके सब्ज़ी बनाऊँगी। सो यहाँ पे मैं पुदीना अच्छे से धो लेती हूँ दो तीन पानी से। बहुत मिट्टी और किरकिरा होता है तो उस चीज़ का बहुत ध्यान रखना पड़ता है। ज़रा सा भी किरकिरापन रह जाता है ना तो जो खाना खाएगा वो तो इरिटेट हो ही जाएगा और फिर दोबारा खाना ही नहीं चाहेगा उसे। मैं सब्ज़ी में ग्रेवी बना रही हूँ तो खूब सारा टमाटर चाहिए, प्याज चाहिए, अदरक, हरी मिर्ची, लहसुन की कली भी डालूँगी। तो ये सारी चीज़ें सबसे पहले एक बाउल में डाल के धो लूँगी। मेरे किचन में वैसे प्लास्टिक का कोई काम नहीं है, लेकिन ये जो आप बाउल्स देख रहे हैं प्लास्टिक के, ये मैं रखती हूँ हमेशा। फ्रूट्स को धोना हो, सब्ज़ी काटनी हो, you know कूड़ा डालना हो, क्योंकि बहुत ईजी हो जाता है, इनको फटाफट धो और रख दिया। एंड uh, रात को बर्तन जो धो के रखे थे, मुझे अचानक काम करते करते रियलाइज़ हुआ कि ऐसे ही हैं, पहले इनको मैं जगह से रख देती हूँ। बर्तन पोंछ के रखने से क्या होता है, पानी के दाग नहीं रहते। एनीवेज, और जितनी साफ़ सुथरी किचन, खाली किचन मतलब बर्तन जगह से सब कुछ हो ना, तो बहुत ईजीली काम होता है। ये मेरी फेवरेट मिट्टी की हांडी है। हांडी तो नहीं है एग्जैक्टली, पर इसका शेप थोड़ा डिफरेंट है। मैं इसमें जब बहुत you know कुछ ग्रेवी के आइटम बनानी है, सांभर बनानी है, तो मैं इसमें निकालती हूँ और यूज़ करती हूँ। किसी दिन मैं वीडियो डालूँगी बताने के लिए आप लोगों को कैसे यूज़ करते हैं मिट्टी के बर्तन। सो ग्रेवी बन रही है पनीर की, तो काजू को तो आप मिस कर ही नहीं सकते। थोड़े से काजू को मैंने गर्म पानी में भिगो दिया ताकि उनको पीसना और एक ना अच्छा सा फाइन पेस्ट बनाना इजी हो जाए। साथ ही साथ मैं यहाँ पे अपने प्याज, टमाटर ये सब मैं धो रही हूँ और छील रही हूँ। थोड़ा सा अगर कट करके छोटे टुकड़ों में डाल देते ना तो मिक्सी में बहुत आसानी से पिस जाता है। बड़े-बड़े चंक जब भी डालते हैं ना, कुछ तो रह जाता है और उसे पीसना भी दिक्कत हो जाता है। तो बस मैंने सोचा कि मैं फटाफट पहले ग्रेवी की तैयारी करती हूँ, क्योंकि ग्रेवी है ना थोड़ा सा पकने में टाइम लगेगा, धीमी आंच पे करते हैं ना तो बहुत अच्छे से होता है। तो जैसे ही ग्रेवी डालूंगी ना गैस पे, उसके बाद मैंने सोचा कि मैं आटा लगा के बाकी सारा काम करूँगी। बस यहाँ पे अभी प्याज कट रहा है, टमाटर काटूंगी, अदरक, हरी मिर्च और लहसुन की कली मैं ऑलरेडी छील के काट चुकी हूँ। अब आपको पता है टमाटर भी कितनी वैरायटीज़ की आती है। खैर मुझे तो दो ही वैरायटी पता है जो इजीली हमें मिलती है, तीन इनफैक्ट। एक है चेरी टोमेटो जो सैलेड में छोटे-छोटे बारीक वाले आते हैं, एक ये देसी टमाटर जो थोड़ी सी है ना एकदम राउंड सी होती है, ये खट्टी और जूसी होती है, ये ग्रेवीज़ के लिए बहुत अच्छी होती है। तो चाहे ग्रेवीज़ बनाओ, सांभर बनाओ या कुछ भी ना तरी वाली चीज़ बनाती हूँ ना, तो मैं ये वाली टमाटर यूज़ करती हूँ, देसी वाली। और जो दूसरी आती है उसे बैंगलोर टमेटो टमाटर बोलते हैं, तमिल में हम लोग बैंगलोर तक्काली बोलते हैं। तो वो वो लंबी होती है, उसमें अंदर का जो जूस और पल्प है थोड़ा सा कम होता है, ऐसे फ्लोई नहीं होता है। तो वो मैं यूज़ करती हूँ सैंडविच के लिए, सैलड के लिए, रायते के लिए, इन सब चीज़ों में ना वो बहुत अच्छी लगती है। बस अब बहुत सिंपल ग्रेवी बना रही हूँ। मेरे को ऐसे लगता है कि जितना सिंपल आप खाना फटाफट बनने वाला करते हो ना, उतना ही और चीज़ों में आप कर सकते हो और आपका इंटरेस्ट बना रहता है। जितनी कोई चीज़ कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है ना, खास करके रेसिपीज़, आप एक बार बना तो लोगे लेकिन दोबारा नहीं बनाना चाहोगे। सो ये ग्रेवी जो प्याज टमाटर वाली मैंने वो पीस ली, उसके बाद मैंने काजू को डाल दिया, मिक्सी में पीस लिया और उसी मिक्सर में मैं अब पुदीना डाल के पीस लूँगी, क्योंकि आज मेन हाईलाइट ऑफ the सब्ज़ी इज़ पुदीना। इन सब सब्जियों में ना पता है ख़ास मेहनत नहीं है जैसे दिखती है, पर बस पेशेंस है सबसे ज़रूरी, क्योंकि ग्रेवी को पकने में लगता है थोड़ा सा टाइम। अब सारी चीज़ें मैंने पीस ली और ये जो अपनी हांडी है मैं इसे गैस पे लगा दूँगी। और हाँ, ध्यान रहे जब भी आप कोई मिट्टी के या सोप स्टोन के बर्तन यूज़ करें ना, उसका एक नियम होता है और वो है ये कि आप जब गैस पे चढ़ाओ तो धीमी आंच पे चढ़ाओ और खाली मत चढ़ाओ, चाहे उस पर अच्छा सा सुखा के तेल डाल के फिर चढ़ाओ, क्योंकि फिर ना क्रैक होने का ज़्यादा डर रहता है। और साथ ही साथ मैं क्या कर रही हूँ, बर्तन धोती जा रही हूँ। एक सवाल और अक्सर मिलता है कि आपके घर में मेड नहीं है। है हमारे घर, मतलब मेरे गुलशन आती है, उसका काफ़ी 10-12 साल हो गए गुलशन को मेरे यहाँ काम करते हुए। वो आठ साढ़े आठ, आठ दस के बीच आती है और झाड़ू पोछा बर्तन करती है। उसके बाद शाम को दोबारा आती है बर्तन करने के लिए। इस बीच में जितने बर्तन होते हैं मेरे वीडियोस के या घर के, मेरे से तो रहा नहीं जाता, मैं तो धो धो के भी कई बार रख देती हूँ। तो अभी जैसे मैं प्लास्टिक के तो तुरंत धो धो के रख दो इसे, तो ऐसे लगता है ना कि सिंक खाली रहे तो अच्छा है। बस जैसे मैंने आपको कहा था, मैं पहले तेल डालती हूँ और फिर इसको चढ़ा देती हूँ। तेल भी मेरा कोल्ड प्रेस है और मिट्टी का बर्तन भी ऐसा है कि उसमें ना जैसे नॉर्मल कढ़ाई में जब हम बनाते हैं ना तो ऐसे उछलता हुआ नहीं दिखेगा कि आपने ग्रेवी डाली और एकदम से उछलने लग गया, नहीं, ये धीरे धीरे काम होता है इसमें। <clears throat> थोड़ा सा पेशेंस। ढक दी मैंने उस ग्रेवी को। अब वो धीमी आंच पे 10 से 15 मिनट में अच्छे से पक जाएगी और तेल ऊपर आ जाएगा। यहाँ मैं आटा निकाल रही हूँ कि जितना आटा हमें सुबह के ब्रेकफास्ट और लंच के लिए चाहिए मैं उतना ही आटा लगाऊंगी। सो ये अब आटे गूंदना शुरू करूँगी। और यहाँ पे है मेरे, मैं क्या डाल रही हूँ सफ़ेद सफ़ेद, आपने देखा पनीर के जैसा, पनीर नहीं है ये है घी बनाने के बाद जो थोड़ा सा बच जाता है ना रेसिड्यू, ये वो है। तो इस मैं क्या करती हूँ, जब भी घी बनाती हूँ और छानती हूँ तो मैं फेंकती नहीं हूँ, वो ऐसे आटे में डाल के गूंद लेती हूँ। इससे आपके आटे में फ्लेवर घी का काफ़ी अच्छा आएगा और आटा भी बहुत you know जब आप रोटी बनाओगे बहुत सॉफ्ट और स्वादिष्ट बनती है। और हाँ, जिस बर्तन से मैं आटा लगाती हूँ वो लोटा नहीं है, उसे हम तमेली बोलते हैं। बहुत एक थिन लाइन है तमेली और लोटे में, पर है काफ़ी अच्छा सा एक डिफरेंस है। साउथ का ये बर्तन है तमेली। एनीवेज, आपको पता है मेरे को है ऐसे लगता है ना बार बार कि पट्टी साफ़ होना तो काम अच्छे से हो जाए। अब आप देख रहे हैं ग्रेवी की कंसिस्टेंसी काफ़ी कम हो गई है। सो इस टाइम पे मैं इसमें नमक डाल रही हूँ ताकि टमाटर जो है और अच्छे से और फटाफट पक जाए। धीरे धीरे करते करते आप देखिए कम हो गई। मैंने इसमें धनिया, लाल मिर्च, हल्दी, थोड़ी सी चीनी, गरम मसाला और कसूरी मेथी का पाउडर डाला है। अच्छे से मिक्स करके दोबारा पकने के लिए रख देंगे। सो इसे मैं बार बार हिलाती जाती हूँ बीच बीच में ताकि नीचे नहीं चिपके और ढक के पकाते हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ काजू का जो पेस्ट हमने बनाया था, गर्म पानी में भिगोए थे उसी गर्म पानी के साथ पीस लिया। और अनफॉर्चुनेटली मैं ढंग से रिकॉर्ड नहीं कर पाई। ये जो पुदीना मैंने मिक्सी में पीसा था ना पानी डाल के, वो मैं पूरा मैंने ग्रेवी में डाल दिया क्योंकि काफ़ी उछल रहा था, इसलिए मैं ढक्कन <laughs> बार बार फटाफट लगा रही थी। थोड़ा सा मैंने इसमें मक्खन भी डाला है फ्लेवर और टेस्ट के लिए। ये देखिए आराम से धीरे धीरे पकाते पकाते बहुत अच्छी कंसिस्टेंसी हो गई थी ग्रेवी की। इस टाइम पे मैं इसमें डालूँगी फ्रेश क्रीम। मलाई एक्चुअली क्या है वही डालती हूँ, लेकिन कल ही मैंने घी बना लिया था घर पे, तो ये मेरे पास जो मलाई के टेट्रा पैक्स होते हैं मैं वो खोल के यूज़ कर रही हूँ ताकि ग्रेवी को एक अच्छी सी बॉडी फ्लेवर और रिचनेस मिल जाए। ज़्यादा नहीं, बिल्कुल थोड़ा सा एक टेबल स्पून डाला है मैंने। और अब मैं इसमें ये पनीर डाल रही हूँ जो ये मेरे घर का बना हुआ है। बस सारा काम ख़त्म। जब तक पनीर बन रहा था मैंने सोचा मैं रोटी बना लूँ, और रोटी के बनते ही फटाफट मैं फ्रूट्स, जूस जो भी है सब चीज़ साइड बाय साइड कर रही होती हूँ। ये इस ये मेरा तवा जो है, आप लोग कई बार पूछते हो किस चीज़ का तवा है, ये कास्ट आयरन का रोटी तवा है। कम से कम एक किलो का तो है ही, उससे ज़्यादा का भी है तो मुझे याद नहीं। सो बहुत हैवी तवा है, मैं इसी पे रोटी बनाती हूँ। और हाँ, ध्यान रहे रोटी का तवा और डोसा तवा हमेशा अलग-अलग रखें, नहीं तो तवा ख़राब हो जाता है। बस इस तरीके से मैं अपनी रोटियों को तवे के ऊपर फुला लेती हूँ धीरे-धीरे और बना लेती हूँ, और ऊपर से घी लगा देते हैं। ये सब करते हैं कि नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन हमारे घरों में तो ये ऐसा ही होता है कि रोटी बनाई, उसके ऊपर घी लगा दी अच्छे से आगे और पीछे दोनों तरफ, ताकि जब खाना खाए ना तो सूखी रोटी ना हो। और यहाँ पे मैंने टिफ़िन फाइनली पैक कर दिया, सब्ज़ी, कीवी का जूस, ये मैंने संतरे डाले हैं, और यहाँ पे ये स्प्राउट्स के लड्डू है जो मैं मैड्स ब्रांड से ख़रीदती हूँ। आपने पहले भी देखा होगा मैं इनसे काफ़ी ख़रीदती हूँ। बहुत ही यम्मी, टेस्टी और हेल्दी लड्डू है। ये पैक कर दूँगी और साथ में रोटी और ये आम और स्ट्रॉबेरी, ये भी मैड फूड से मैंने डिहाइड्रेटेड फ्रूट्स खरीदे हैं।
साथ के साथ ही हमारा लंच बॉक्स टिफ़िन का शूट हो जाता है।
फिर इस तरीके से मैं सारा पैक करके, किचन साफ करके, खिड़कियाँ बंद करके निकलती हूँ। सो चले हस्बैंड का लंच उनको दे।